इन दिनों शादियों का सीजन चल रहा है और इसी बीच कुछ ऐसी खबरें भी सामने आ रही है जिसे सुनकर या तो आप हैरान हो जाते होंगे या फिर आपकी हंसी निकल जाती होगी। कहीं दुल्हन स्टेज पर ही शादी के लिए इनकार कर देती है तो कहीं दूल्हा अपने ही शादी से फरार हो जाता है। और इसी बीच बिहार के छपरा से एक ऐसी खबर सामने आई है जिसे सुनकर आप चौंक जाएंगे। दरअसल बिहार के छपरा में अजब शादी की गजब कहानी देखने को मिली। हुआ यूं कि अपने होने वाली पत्नी से मिलने की बेकरारी एक दूल्हे को इस कदर पड़ी कि उसने ऐसा कदम उठा लिया कि घर वाले भी परेशान हो गए। युवक की बेकरारी इस कदर बढ़ गई कि वो अपनी मंगेतर को लेकर ही शादी से पहले फरार हो गया। युवक की सगाई के बाद शादी के लिए बेचैनी बढ़ रही थी। घर वाले तारीख पर तारीख दे रहे थे। अचानक से लड़की गायब हो गई। परिजनों को पता चला कि लड़की अपने होने वाले पति के साथ ही फरार हो गई है। परिजनों के मुताबिक अपनी मंगेतर को दूल्हा ही लेकर के फरार हो गया। तब तक इधर पुलिस में केस दर्ज हो चुका था। घटना छपरा के पानापुर प्रखंड की है। यहाँ रामरुद्रपुर गांव में संध्या नामक लड़की की शादी दियारपुर थाना क्षेत्र के अकबरपुर गांव निवासी बम भोला साहनी के साथ तय हुई थी। छेका का रस्म पूरा हो चुका था। दोनों पक्ष शादियों की तैयारी में जुट गए थे। शादी अगले साल होनी थी, लेकिन तारीख अभी तय नहीं हुआ था। किसी कारणवश ये तारीख बढ़ती चली जा रही थी और इधर दूल्हे की बेचैनी भी। दूल्हा दुल्हन रोजाना फोन पर घंटों बात करते थे। बोलबम को अब एक पल भी संध्या के साथ बिना रहे गवारा नहीं हो रहा था। उसके बाद उसने ऐसा कदम उठाया कि दोनों घरों के परिजन परेशान हो गए और अपनी दुल्हन को लेकर के ही वो शादी से पहले ही फरार हो गया। बाद में पुलिस में केस दर्ज कराया गया। इसके बाद पुलिस ने दोनों को बरामद कर लिया। दोनों की बेकरारी को देखते हुए परिजन और पुलिस ने एक फैसला लिया। पुलिस वालों की उपस्थिति में ही ठाकुरबाड़ी मंदिर में परिजनों ने इनकी शादी करा दी, जिसके बाद से ही ये चर्चा का विषय बनी हुई है। दूल्हा अपनी शादी के लिए इतना बेचैन था कि उसने शादी की तारीख का भी इंतजार नहीं किया और मौका देखते ही अपनी होने वाली पत्नी को लेकर के फरार हो गया, जिसके बाद पुलिस और परिजनों को ये कदम उठाना पड़ा कि शादी की तारीख से पहले ही मंदिर में उनकी शादी करा दी गई।
Tufcon XT600 HCR TMT Rebar। अब इंडिया बनेगा एक्स्ट्रा टफ। घर को बनाना है एक्स्ट्रा टफ।
टफकॉन XT के साथ।